क्या आपने कभी ऐसे पक्षी को देखा है जो मधुर सुर में गाने गाता है? क्या आपने कभी मोजी पहने हुए किसी पक्षी को देखा है? क्या आपने कभी फुदक कर चलने वाले पक्षी को देखा है? आज हम आपको बताएंगे ऐसे ही दस पक्षियों के बारे में जिने देखने के लिए नसीम लगता है ये इतने दुरलब है कि चुनुन्दा लोग ही इसको देख पाते हैं मगर आप भी इनको देख सकते हैं हमारे वीडियो के जरीए काकापो नाम के इस पक्षी को आउल पैरिट भी कहा जाता है वो क्यों कहा जाता है शायद आप इसको देख कर समझ गए होंगे ये एक ऐसा पक्षी है जिसका चेहरा उल्लू की तरह दिखता है लेकिन इसका रंग दोते की तरह हरा है न्यूजिलेंड के घने जंगलों में पाया जाने वाला ये पक्षी तोदो की प्रजाती में सबसे ज़्यादा भारी पक्षी माना जाता है उनकी लंबाई करीब 22-25 इंच तक होती है काकापो की खास बात ये है कि ये पक्षी उड़ता नहीं है बलकी फुदक फुदक कर चलता है जिसकी वजह से ये ज़्यादा तर शिकारियों का खाना बनता है इस पक्षी का फुदक कर चलना ही एक कारण है जिसकी वजह से इनकी संख्या लगबग 211 ही बची है New Zealand की सरकार इन पक्षियों को बचाने के लिए कई तरह के प्रोग्राम्स चलाती रहती है साथ ही वहां के लोग भी पक्षियों की काफी मदद करते है यहां के लोगों को अगर कोई घायल काकापो दिखाई देता है तो इसका इलाज कराते है साथ ही इनको खाना और पानी भी देते है जूनिन ग्रीब नाम की स्पक्षि को जूनिन फ्लाइटलेस ग्रीब भी कहा जाता है काले और सफेद रंग के साथ लाल आखों में स्पक्षि को आसानी से पहचाना जा सकता है लेकिन इस पक्षि के दर्शन मिल पाना काफी दुरलब है इस पक्षि को देखना कितना दुरलब है इसका अंदाजा आप इस बात से ही लगा सकते है कि इसकी आबादी अब 250 से भी कम बची है ज्यादा तर पश्य मध्य पेरू की ज्यूनिन लेक में पाए जाने वाले ज्यूनिन ग्रीब लेक्स में रहना ही पसंद करते है और समुंदर के किनारे कम ही मिलते है जूनिन ग्रीब की इस दुरलब प्रजाती को बचाने के लिए सरकार विशेश रूप से जूनिन जील में कई तरह की पहल करती रहती है इसके अलावा इस जील में शिकार करने और मच्वी पकड़ने पर भी रोक है ताकि दुरलप रजाती के इस ज्यूनिन ग्रीप को विलुप्त होने से बचाया जा सके आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और देखते रहे ऐसे ही और भी इंट्रेस्टिंग वीडियोस तो चलिए अब चलते हैं नमबर आठ की तरफ सिपोब लायर बर्ड दुनिया के सबसे निराले और सुन्दर पक्षियों में से एक है अस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला ये पक्षी अपनी काफी सारी खासियतों की वज़ह से फेमस है जिसमें से एक है इसकी लंबी पूच दूसरा है इसकी नकल करने की कला और तीसरा है गाना गाना शायद आप सोच रहे होंगे कि नकल करना और गाना गाना तो तोते का काम है तो कहीं ये तोते की प्रजाती में से एक तो नहीं लेकिन यहाँ आप गलत है ये एक तरह का पक्षी है जो थोड़ा थोड़ा कबूतर की तरह दिखाई देता है इस पक्षी को ज़्यादा तर गाना गाते हुए ही देखा जाता है लेकिन शायद अपनी इसी कला की वजह से सुपर्ब लायर बर्ड अब संकट में है और इनका नाम IUCN की रेड लिस्ट में आ चुका है क्योंकि जब ये पक्षी गाना गाता है तो शिकारी को इस तक पहुचने में असानी होती है साथ ही इस पक्षी के धीरे-धीरे विलुप्त होने का कारण ये भी है कि ये ज्यादा तर जमीन पर रहते है इसके वजह से ये मनुश्य की गाड़ियों के नीचे पर आपाना जाता है नीले हरे और और औरेंज कलर के इन तोतों को और इंज बेलिट पैरिट इसलिए कहा जाता है क्यूंकि इनके पेट वाली जगह पर और इंच कलर होता है इस खास तोते की लंबाई लगबग 20 संटीमीटर तक होती है ये और आपाने के लिए एक तरह की खत्रे में है कि IUCN ने इस पक्षी को अपनी रेड लिस्ट में डाल दिया है। अगर आप इस कलाफुल तोते को देखना चाहते हैं तो इसका दुर्लब दर्शन आपको किंग आइलेंड, लेक विक्टोरिया और मड़ आइलेंड पर हो सकता है। इस पक्षी को ये नाम इसलिए दिया गया है क्यूंकि ये बहुत सुन्दर दिखाई देते हैं वैसे तो ये पक्षी पूरा काले रंग का होता है लेकिन उसकी गर्दन के नीचे चमकीला नीला रंग भी होता है। जिसको ये डांस करते वक्त पूरी तरह खोल देता है और काफी सुन्दर दिखाई देता है। नमर फाइफ दे ग्रेटर सेज ग्रावस देखने में थोड़ा अजीब लगता है लेकिन दुरलब प्रजातियों में से एक है ये नौर्थ अमेरिका का सबसे बड़ा पक्षी है जिसको ग्रावस बर्ट के नाम से भी जाना जाता है। अडल्ट ग्रेटर सेज ग्रावस में पंजे से लेकर पंख तक सब कुछ नुकीला होता है। हलके भूरे और काले रंगे दिखने वाले इस पक्षी का आगे का भाग दूसरे पक्षियों से काफी अलग होता है। सन 2000 तक ग्रेटर सेज ग्रावस को ग्रावस बर्ट ही कहा जाता था। लेकिन इसके बाद इनकी एक खास प्रजाती बनाई गई जिसको ग्रेटर सेज ग्रावस नाम दिया गया। अगर आप इस ग्रेट पक्षी के दर्शन करना चाहते हैं तो नौर्थ अमेरिका में यह संभव है। और जब आप इस पक्षी के दर्शन करके वापस आए तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। Christmas Island Frigate Bird देखने में ज्यादा कुछ खास तो नहीं लगते लेकिन दुरलब पक्षियों की प्रजाती में जरूर आते हैं। एक खास खिसम के पक्षी काले और धूरे रंके होते हैं। इसके अलावा, male birds में आगे का हिस्सा लाल रंका होता है। तो वही अगर बात करें female birds की, तो इनका आगे का हिस्सा सफेद रंका होता है। मेल बर्ड्स फीमेल बर्ड्स को अपनी तरफ आकरशित करने के लिए अपने लाल रंग वाले हिस्से को पूरी तरफ पुला लेते हैं। ये पक्षी शिकार करने के लिए अपनी बड़ी चूच का इस्तमाल करते हैं। अगर बात की जाए उनके वजन की तो ये तेट किलो तक्के हो सकते हैं। और साइस लगबग 45 इंच तक बढ़ता है। इस प्रजाती में फीमेल बर्ड्स मेल बर्ड्स से थोड़ी बड़ी होती है। बदलते मौसम और माइनिंग की वजह से क्रिस्मस आलेंड फ्रिगेट बर्ड्स की संक्या तेजी से घट रही है। अगर ऐसा ही रहा तो जल्द ही ये प्रजाती विलुप्थ हो सकती है। विक्टोरिया क्राउंड पिजिन इस खुबसूरत नीले पक्षी का नाम विक्टोरिया क्राउंड पिजिन इसलिए रखा गया है। क्यूंकि इसके सर पर एक बहुत ही खुबसूरत क्राउन होता है जैसे क्वीन विक्टोरिया के सर पर ताज होता है उसी तरह इस पक्षी के सर पर भी ताज होता है जिसकी वजह से इसको ऐसा नाम दिया गया है Crown Pigeon, Pigeon की प्रजाती में सबसे खुपसूरत दिखने वाला पक्षी है जिसकी वजह से इसको King of Pigeons भी कहा जाता है नीले और हलके भूरे रंग के इस Pigeon की आंके लाल होती है जो इसको और भी ज़ादा कर्शिक बना देती है साथ ही इसके पंकों में अलग-अलग रंग होते है जो इसको दूसरे पक्षियों से काफी अलग कर देता है ये पक्षी जादा तर New Guinea और उसके आस-पास की शेत्रों में पाया जाता है इन जगों पर आप इस खास Crown Pigeon को आसानी से देख सकते है जहां हमने इतने पक्षियों की बात की वहां हम अपने राश्च्रे पक्षी मोर को कैसे बूल सकते है मोर भी दुनिया की सबसे सुन्दर पक्षियों में से एक है जिसकी संक्या अब धीरे-धीरे कम होती जा रही है और इसका कारण है इसके सुन्दर पंको की Market Demand आपने मोर को ज़्यादा तर नीले रंग में देखा होगा लेकिन सफेद और हरे रंग का भी एक तरह का मोर होता है जो देखने में काफी सुन्दर लगता है हरे रंग का मोर साउथ इस एशिया में पाया जाता है ये देखने में पूरी तरह हरे रंग का होता है और काफी सुन्दर दिखता है कितना अमेजिंग है ना ये ग्रीन पिकॉक अगर आपको भी ये पिकॉक अच्छा लगा तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताईए दुनिया के सबसे अनोकी बक्षियों के लिस्ट में सेक्रेटरी बर्ड्स का नाम आना काफी जरूरी है क्योंकि इसके नाम के साथ ही ये पक्षी देखता भी थोड़ा अलग है सेक्रेटरी बर्ड्स को किलर क्वीन्स भी कहा जाता है और वो ऐसे लिए क्योंकि ये किंग खोब्रा को माद दे सकते है अगर गौर किया जाए तो सेक्रिटरी बर्ट्स का आदा शरीर बास की तरह और आदा शरीर सारस की तरह दिखाई देता है इनका शरीर भूरे रंग का होता है और पंख काले और सफेद रंगे होते है सभी पक्षियों में इस पक्षि के पैर सबसे लंबे होने के साथ साथ काफी अजीब भी होते है इनके पैरों को देखकर लगता है जैसे इनोंने लंबे काले मोजे पहन रखे हो जिसकी वजह से ये चलते वक्त ऐसे लगते है जैसे कोई मॉडल पूरे आचिट्यूड में चलती हुई आ रही हो तो आज आपने देखी दुनिया की दस सबसे अनोखे पक्षी इन सब पक्षियों में आपको कौन सा पक्षी सबसे संदर और अनोखा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो अच्छी लगी हूँ तो इसको लाइक करे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करे और बेल आइकन को हिट करे ताकि ऐसी इंट्रेस्टिंग और इंफरमेटिव वीडियो आपसे छूट ना सके